हेलो एवरीवन, tier-II का एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस आया है, ध्यान दीजिएगा बेटा। नोटिस में कहा गया है कि आपका जो पेपर 1 होगा वो 2 सेशंस में होंगे, सेशन 1 और सेशन 2 में। बेटा सेशन 1 में 3 सेक्शंस होंगे। पहला होगा मैथ्स एंड रीजनिंग, आपको 1 घंटा टाइम मिलेगा। 1 घंटा में आप जितने भी क्वेश्चंस कर लोगे कर लिए, उसके बाद ऑटोमेटिकली 1 घंटे के बाद वो क्लोज्ड हो जाएगा, फिर आप कुछ नहीं कर सकते हो। इमीडिएटली उसके तुरंत बाद सेक्शन 2 शुरू हो जाएगा जिसमें जीएस और इंग्लिश होगा। उसमें भी आपको 1 घंटा टाइम मिलेगा, 1 घंटा फिनिश हो गया, फिर कुछ नहीं कर सकते, वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा। उसके बाद फिर शुरू होगा सेक्शन 3 जिसमें कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा। बेटा ये आपका 15 मिनट तक खुला रहेगा, 15 मिनट में आपने जितने क्वेश्चन कर लिए, 15 मिनट के बाद ऑटोमेटिकली ये बंद हो जाएगा। फिर आपको एक ब्रेक मिलेगा जिसमें आपको टाइम मिलेगा री रजिस्ट्रेशन करने का फॉर सेशन 2। सेशन 2 में आप याद रखिएगा आपका जो मॉड्यूल 2 होगा ऑफ सेशन 3, उसके लिए आप डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट होगा जो अगेन आपका 15 मिनट का होगा। और याद रखिएगा बस इस तरीके से आपका इस बार मेंस का एग्जाम हो रहा है। So be prepared. Maths and reasoning 1 hour complete finish, फिर आप उसको छू भी नहीं सकते हो। जीएस और इंग्लिश 1 घंटा जैसे खत्म होगा फिनिश्ड, उसके बाद आप उसको छू भी नहीं सकते हो क्योंकि वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा। 15 मिनट का कंप्यूटर टेस्ट होगा, 15 मिनट के बाद वो बंद हो जाएगा। फिर एक ब्रेक होगा और उसके बाद आपका टेस्ट होगा, उसके बाद फिर 15 मिनट के बाद वो भी बंद हो जाएगा। यानी इस बार कंप्लीट चेंज है। ऑल द बेस्ट, जाके बहुत अच्छे से एग्जाम देना। रियली मैं दिल से दुआ करती हूं कि आपका इस बार सिलेक्शन हो जाए। All the best, God bless you.